नमस्कार दोस्तों, welcome back to Aakriti. आज मैं बहुत ही खूबसूरत प्लांट के ऊपर वीडियो लेकर आई हूँ, जिसका नाम Malabar Spinach है, जिसे आम भाषा में पोई के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ही फास्ट ग्रोइंग प्लांट है और आप इसे ऑर्नामेंटल प्लांट भी बोल सकते हैं, क्योंकि इसकी पत्तियाँ money plant के जैसा दिखाई देते हैं और वाइन के रूप में बढ़ते जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल्स में बताऊंगी कि किस तरह मैंने इसे एक छोटे से टहनी से ग्रो किया है और इसे आप कटिंग और सीड्स दोनों से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को मेरी मम्मी ने सीड से ग्रो किया था और उन्होंने ही मुझे इसकी कटिंग दी थी और अब आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हुई है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैं एक ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ, एक ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ जो बच्चों के लिए सबसे फ़ायदेमंद है और जिसे बच्चे सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि इस प्लांट में बहुत ही प्रोटीन है और कई तरह के न्यूट्रिएंट्स इसमें पाए जाते हैं और इसमें एक बीटा कैरोटीन होता है जो हमारे बॉडी के लिए एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। तो आप अपने बच्चों को ये बना के ज़रूर खिलाइए, क्योंकि आजकल के बच्चे हरी सब्जियां खाना पसंद नहीं करते, बट मैं जो आपको बताऊंगी किस तरीके से आप इसे खिला सकते हैं, इसे बच्चे ज़रूर खाएंगे। इसलिए आप इस प्लांट को अपने घर में, अपने बालकनी में ज़रूर लगाइए और बहुत ही इजी टू ग्रो और बहुत फास्ट ग्रोइंग प्लांट है। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसे ग्रो करने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम इसकी सॉइल की बात करते हैं। तो इस प्लांट की सबसे अच्छी खासियत ये है कि ये किसी भी तरह के सॉइल में ग्रो हो जाते हैं। अगर आपने इसे ज़मीन में लगाया है तो ज़्यादा केयर करने की कोई ज़रूरत नहीं, बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाएंगे। पर अगर आपने पॉट में लगाया है तो आप गार्डन सॉइल और उसमें थोड़ा सैंड मिक्स कर दीजिए और लगाते टाइम थोड़ा अगर गोबर खाद या कोई भी कंपोस्ट है तो आप उसमें मिक्स करके ग्रो कर लीजिए, क्योंकि कंटिन्यू उसी सॉइल में आप ग्रो करेंगे तो उस मिट्टी की न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाती है। तो बीच-बीच में थोड़ा खाद या थोड़ा कोई भी liquid fertilizer डालना ज़रूरी है, तो उससे ग्रोथ उसकी बहुत ही अच्छी हो जाएगी। और इसकी जो सॉइल है वो अच्छी वेल ड्रेन होनी चाहिए, मतलब आप जब पानी डालें तो अच्छे से ड्रेन हो जाए, पानी उसमें होल्ड ना करे। ये प्लांट दो तरह के होते हैं, जिसकी एक तो होती है रेड, जिसकी टहनियाँ जो हैं वो रेड कलर की दिखेंगी, और दूसरी होती है ग्रीन टहनी वाली। तो मेरे पास ये ग्रीन वाली है, दोनों बहुत ही अच्छे होते हैं।
अब आती है बात कि हम इसे प्लेस कहाँ करें। तो सब ये ऐसी प्लांट है जिसे ये सन लविंग प्लांट है तो अगर डायरेक्ट सनलाइट भी आ रहा है तो आप वहाँ पे प्लेस कर सकते हैं और पार्शियल शेड में भी इसकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है। बस फ़र्क ये रहता है कि अगर ये डायरेक्ट सनलाइट में, फुल सनलाइट में रहेंगे तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी छोटी होती है और अगर आपने पार्शियल शेड में रखा है तो इसकी पत्तियाँ बहुत बड़ी होती है। तो आप जैसा आप चाहें उस तरीके से आप ग्रो कर सकते हैं, उस जगह प्लेस करके आप वैसी पत्तियाँ पा सकते हैं। ये हॉट क्लाइमेट में बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। जहाँ पे ठंड ज़्यादा पड़ती है, विंटर सीज़न में क्या होता है, ये थोड़े मरने के कगार पे आ जाते हैं। तो आप क्या करें, इसकी टहनी लेकर के दूसरे पॉट में लगा दीजिए, नेक्स्ट सीज़न के लिए वापस ये रेडी हो जाएगा। और आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं, ऊपर से पत्तियाँ लटकते हुए। तो आप हैंगिंग में भी बहुत अच्छा ग्रो कर सकते हैं। और वाइन के रूप में भी इसकी वाइन छः से पाँच से छः फीट ऊँचा हो जाता है। तो आप जैसा रूप आप देना चाहते हैं, अगर आप बुशी बनाना चाहते हैं तो बस आप ऊपर से कटिंग करते जाइए, बुशी रूप देगा। और अगर आप वाइन चाहते हैं तो वाइन के रूप में आप इसको थोड़े सहारे रस्सी या किसी डंडे के सहारे से आप इसे ग्रो कर सकते हैं। जब इसमें सीड्स आने लगे, फ्लावर्स आने लगे तो उसके ऊपर से प्रूनिंग कर दीजिए। अगर फ्लावर्स आना शुरू हो जाएँगे तो इसकी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है, कम हो जाती है। इसलिए जब भी फ्लावर्स आने लगे तो आप उसकी वहाँ से कटिंग कर दीजिए तो नए ब्रांचेस निकलने लगेंगे। और थोड़े बहुत फ्लावर्स आप छोड़ सकते हैं क्योंकि उस वो फ्लावर्स धीरे धीरे सीड्स में कन्वर्ट होंगे और वो सीड्स को आप स्टोर करके रख सकते हैं अगले सीज़न के लिए। ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है। कई बीमारियों में इस, ये बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद है तो आप इसे अपने बालकनी, अपने गार्डन में ज़रूर जगह दीजिए। इसकी एक और ख़ासियत है कि आप इसे जितना तोड़ेंगे, जितनी इसकी पत्तियाँ कटिंग करेंगे, ब्रांचेस कट करेंगे, उतना ही ज़्यादा ये ग्रोथ होते जाएगा। तो इसे आप, इसकी जो मिट्टी है उसको सूखने ना दें, क्योंकि ये मॉइस्चर लविंग प्लांट है तो इसकी जो रेगुलर वाटरिंग करते रहें। अब आप देख सकते हैं कि मैंने कितने एक छोटे से प्लांट में कितना सारा पत्तियाँ इससे मैंने स्टोर किया, कितने सारी पत्तियाँ मिल गई। और देखिए मैंने कितना प्यारा एक छोटा सा रेसिपी भी आपको दिखा रही हूँ। ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद है और आप इसे अपने बच्चों को ज़रूर दीजिए सॉस के साथ, चटनी के साथ। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों को फ़ायदा भी होगा और आपके गार्डन की शोभा भी बढ़ेगी। ये इतना सुंदर ऑर्नामेंटल प्लांट जैसा दिखता है। आप इसे आलू में डाल के सब्जियाँ, दाल में डाल के, दाल पालक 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 का ही एक रूप है, आप इसे बोल सकते हैं। तो पकौड़े, कई तरह के चीज़ इससे बन सकते हैं और आप अपने बच्चों को ज़रूर खिलाइए। तो है ना इतना खूबसूरत प्लांट, ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत नहीं होती, इसमें ज़्यादा कोई कीड़े वीड़े भी नहीं लगते हैं आराम से। अगर ऐसा लगे कि कभी कीड़े लग गए हैं तो आप कोई भी लिक्विड सोप से स्प्रे कर दीजिए, बट ऐसा होता नहीं है ज़्यादा इसमें। आप इसे ज़रूर अपने बालकनी में लगाइए। और अगर इस वीडियो में कोई डाउट हुआ हो तो आप कमेंट बॉक्स में आके पूछिए, मैं उसका सारा रिप्लाई करूँगी, सभी क्वेश्चंस के जवाब ज़रूर दूँगी। तो वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक share subscribe ज़रूर करें। और कोई प्लांट के बारे में जानना चाहते हैं तो वो भी बताइए, मैं उस पर भी वीडियो ज़रूर बनाऊँगी। तो आई होप सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर मिलते हैं किसी नए प्लांट की जानकारी लेकर नए वीडियो में, तब तक हैप्पी गार्डनिंग।